एलिजाबेथ द्वितीय, ये आप सभी को मालूम होगा कि यूनाइटेड किंगडम यानी कि यूके, जिसे आप लोग ब्रिटेन के नाम से जानते हैं, यहाँ की रानी और चौदह अन्य राष्ट्रमंडल क्षेत्रों की रानी थी और जो हम अब हमारे बीच में नहीं रही हैं। हाल ही में इनकी मौत हो गई है। और आपको बता दूँ, यहाँ राजतंत्र के रूप में राजा और रानी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और दूसरी तरफ आप देखते हैं कि यहाँ प्रधानमंत्री पद के लिए चुनाव भी होता है और अभी हाल ही में चुनाव हुआ था और आपने देखा होगा कि लिज ट्रस ये प्रधानमंत्री बनी है भारतीय मूल के ऋषि सुनक को हराकर। और लिज ट्रस ब्रिटेन की तीसरी महिला प्रधानमंत्री हैं। इनसे पहले आप देखेंगे थेरेसा मे और मार्गरेट थैचर भी प्रधानमंत्री रह चुकी हैं। और अभी तक हमारे देश में देखेंगे आप लोग तो एकमात्र प्रधानमंत्री महिला बनी है, वो है इंदिरा गांधी, आप सभी लोग जानते होंगे। तो हम लोग एलिजाबेथ द्वितीय यानी कि महारानी की एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। कुछ और पिक्चर हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। और एक बार आप लोग ब्रिटेन को देख लीजिए। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। और यहाँ से आप लोग कहाँ जाएंगे? यूनाइटेड किंगडम, इसकी राजधानी है लंदन। और यहाँ आप लोगों को शहर देखने को मिलेंगे जो काफ़ी चर्चा में रहते हैं। एक तो आप देखेंगे कि आपका क्या है, ये आप देखेंगे बर्मिंघम है जिसमें अभी हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम हुए थे, मैनचेस्टर हो गया, तो इन्हीं की बात हो रही है। तो यहीं की रानी थी ये। अगर हम लोग रानी के प्रारंभिक जीवन की बात करें तो एलिजाबेथ एलेक्जेंड्रा मैरी आधिकारिक तौर पर एलिजाबेथ द्वितीय का शीर्षक है। 21 अप्रैल 1926 को लंदन इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था। कहाँ? लंदन इंग्लैंड में। और आप देखेंगे कि उन्होंने 6 फरवरी उन्नीस सौ बानवे बावन को यूनाइटेड किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन और उत्तरी आयरलैंड की रानी के रूप में कमान संभाली थी। वह ब्रिटिश इतिहास में सबसे लंबे समय तक राज करने वाली सम्राट हैं यहाँ की। महारानी एलिजाबेथ प्रिंस अल्बर्ट यूक के ड्यूक और लेडी एलिजाबेथ when Leone की बेटी थी। वह किंग जॉर्ज पंचम के छोटे बेटे की बेटी थी और इस प्रकार युवा एलिजाबेथ के सिंहासन पर बैठने की बहुत कम संभावना थी उस समय।
और यह तब था जब उनके चाचा एडवर्ड एट ने 1936 में एलिजाबेथ के पिता के पक्ष में अपना सिंहासन त्याग दिया था। और यही वह समय था जब उनके पिता किंग जॉर्ज सिक्स बने और जिससे वे उत्तराधिकारी बन गई। अगर आप सोचिए कि इनके जो चाचा थे एडवर्ड सिक्स, अगर ये पद ना त्यागते और इनके पिता को ये पद ना मिलता तो ये उत्तराधिकारी कभी ना होती, ये रानी कभी ना बनती। और अगर हम लोग इनकी शादी की बात करें और कहते हैं कि इनकी शादी काफी विवाद में भी रही है, इनके घरवाले तैयार नहीं थे। एलिजाबेथ ने अपने पति ग्रीस और डेनमार्क के राजकुमार फिलिप से 1934 में और फिर 1937 में मुलाकात की और वे डेनमार्क के राजा क्रिश्चियन क्रिश्चियन नाइन्थ के माध्यम माध्यम से हटाए गए दूसरे चचेरे भाई और रानी विक्टोरिया के माध्यम से तीसरे चचेरे भाई थे। जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में आप देखेंगे डार्टमाउथ में रॉयल नेवल नेवल कॉलेज में तीसरी बार मिलने के बाद एलिजाबेथ हालांकि केवल तेरह वर्ष की थी उस समय, इन्होंने उसे फिलिप से प्यार हो गया और उन्होंने पत्रों का आदान प्रदान करना शुरू कर दिया। वह इक्कीस साल की थी जब 9 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को उनकी सगाई और आधिकारिक घोषणा हो की गई थी। और आप देखेंगे महाराना महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का सिंहासन पर बैठने की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यावन में किंग्स जॉर्ज सिक्स के स्वास्थ्य में गंभीर गिरावट देखी गई और राजकुमारी एलिजाबेथ उनकी बड़ी बेटी होने के नाते ट्रोम्पिंग द कलर सहित विभिन्न राज्य अवसरों पर किंग जॉर्ज सिक्स का प्रतिनिधित्व करती थी। यानी कि बड़ी बेटी होने के कारण आप देखिए इन्हें ही पद उत्तराधिकारी के रूप में ये थी। और दुर्भाग्य से 6 फरवरी उन्नीस सौ बावन को राजा की मौत हो जाती है। उनके पिता के इस दुख दुखद निधन के कारण राजकुमारी एलिजाबेथ रानी बन जाती हैं। उनके साथ उनके उसके शासनकाल की शुरुआत कुछ महीने उस, उन, उसके पिता किंग जॉर्ज सिक्स के लिए बड़े शोक में बीते। हालांकि क्लेरेंस हाउस में बर्मिंघम बकिंघम पैलेस जाने के बाद महारानी ने बहादुरी से संप्रभु की सभी नियमित जिम्मेदारियों और कर्तव्यों को निभाया। और उसके बाद आप देखेंगे उन्होंने 4 नवंबर उन्नीस सौ बावन को अपने शासनकाल में संसद का पहला राज्य उद्घाटन किया और महारानी का राज्याभिषेक 2 जून उन्नीस सौ तिरपन को वेस्टमिंस्टर एब्बे में हुआ था। ठीक है, वेस्टमिंस्टर एब्बे में हुआ था। और इनके सामने बहुत सारी चुनौतियां भी थी उस समय। तो महारानी एलिजाबेथ राजशाही की आधुनिक भूमिका में दृढ़ विश्वास रखती थी। उनका विश्वास कुछ इशारों में प्रकट होता है, जैसे वर्ष 1970 में शाही परिवार के घरेलू जीवन को टेलीविजन पर प्रसारित करना। हालांकि आधुनिक राजशाही का रास्ता रानी के लिए आसान नहीं था। 1990 के दशक में शाही परिवार को मुसीबतों की आंधी का सामना भी यहाँ करना पड़ा।
और उन्नीस सौ बानवे को स्वयं रानी द्वारा शाही परिवार की वार्षिक भयावहता के रूप में माना जाता है। और इस साल प्रिंस एंड्रयू अपनी पत्नी सारा डचेस ऑफ यॉर्क के साथ अलग हो गए। प्रिंस चार्ल्स और उनकी पत्नी डायना वेल्स की राजकुमारी ने भी ऐसा ही किया। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे एनी का तलाक हो जाता है और संकट के साथ देश को मंदी का सामना भी करना पड़ा और जिससे शाही परिवार की जीवन शैली के प्रति भारी आक्रोश भी यहाँ के लोगों में देखा गया। उन्नीस सौ बानवे में महारानी एलिजाबेथ अपनी निजी आय पर करों का भुगतान करने के लिए भी सहमत हुई और चार्ल्स और डायना का तलाक भी परिवार के लिए एक चिंता का विषय था, क्योंकि इस घटना ने सभी प्रकार के समर्थन को समाप्त कर दिया था। इसके बाद आप देखेंगे उन्नीस सौ सत्तानवे में डायना की मृत्यु के बाद आक्रोश गहरा गया और जब महारानी एलिजाबेथ ने शुरू में बर्मिंघम के ऊपर आधे कर्मचारियों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने की अनुमति नहीं दी थी। और गोल्डन जुबली ईयर, इसके बारे में भी याद रखिएगा आप लोग। 2002 में महारानी का सिंहासन पर पचासवां वर्ष था और आप देखेंगे गोल्डन जुबली ईयर मनाने के लिए राष्ट्रमंडल में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए और इसमें लंदन में कई दिनों तक चलने वाले उत्सव भी शामिल थे। हालांकि एला, एलिजाबेथ की मां और बहन की डेथ के, के साथ समारोह की चिंगारी खत्म हो गई थी। वर्ष 2011 ने शाही परिवार को चार्ल्स और डायना के बड़े बेटे वेल्स के प्रिंस विलियम की कैथरीन मिड मिडलटन से शादी के साथ जश्न मनाने का एक और कारण दिया था। और आप देखेंगे वर्ष 2012 में महारानी एलिजाबेथ के लिए डायमंड जुबली वर्ष था। वर्ष रा, रानी के लिए सिंहासन के 60 वर्ष लंबे लंबे वर्षों को चिन्हित करता है। और चल रहे वर्ष 2022 को महारानी एलिजाबेथ की प्लेटिनियम प्लेटिनम ईयर के रूप में मनाया जाता है, जो महारानी के सात दशकों को सिंहासन पर बैठाती है। और महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का डेथ, जैसा कि आप सभी जानते हैं, 8 सितंबर 2022 को छियानवे साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई और लंबे समय से बीमार चल रही थी। स्कॉटलैंड के बालमोरल कासल में उन्होंने अंतिम सांस ली है और ये आप देखिएगा इन्होंने अलविदा कह दिया है। अब आप लोगों के मन में एक और सवाल उठ रहा होगा कि कौन सिंहासन पर बैठाएगा आप ब्रिटेन के? तो महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के सबसे बड़े बेटे prince of Wales Prince Charles ने अपनी मां के दुखद निधन के तुरंत बाद शासन संभाल लिया है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो बड़ा बेटा होता है या बड़ी बेटी होती है वही यहाँ का राजा रानी बन जाता है। तो ये शॉर्ट कहानी है, एक तरह से Biography आप कह सकते हैं एलिजाबेथ द्वितीय की, ठीक है। और किसी के बारे में बात करनी हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं और जो भी चर्चा में रहता है हम लोग उसकी Biography कवर करते रहते हैं।